Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि हम अपने बेबी का कलर किस तरीके से फेयर कर सकते हैं। ये जो रेमेडी मैं इसमें शेयर करने वाली हूँ ये बहुत इफ़ेक्टिव है। हर बच्चे पे आप इसको यूज़ कर सकती हैं, लेकिन ध्यान रखना है कि न्यू बॉर्न बेबी पे इस चीज़ को यूज़ नहीं करना है। जो बेबी सिक्स मंथ से ऊपर हैं उन्हीं के ऊपर आप इस रेमेडी को यूज़ कर सकती हैं। और इस रेमेडी को यूज़ करने से मैं आपको बोल सकती हूँ गारंटी के साथ कि आपके बेबी को कलर में ज़रूर फ़र्क देखने को मिलेगा, आपके बेबी का कलर ज़रूर से फेयर हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इस रेमेडी को आप रेगुलर यूज़ करिए, कुछ ही दिनों में आपको फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा। लेकिन अच्छा रिजल्ट पाने के लिए इस रेमेडी को लगभग आपको दो से तीन महीने तक कंटिन्यू यूज़ करना है। जैसा कि हम लोग जानते ही हैं कि हर माँ की ये इच्छा होती है कि उसका बेबी कलर फेयर हो, गोल मोल हो, सुंदर सा क्यूट सा दिखे। तो इसीलिए बहुत सारी माएँ बहुत सारे प्रयास करती हैं बच्चों का कलर फेयर करने के लिए। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ बता दूँ कि बच्चों का जो कलर होता है वो बहुत चीज़ों पे डिपेंड करता है। अगर आप ऐसे इन्वायरमेंट में रहती हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है तब बच्चों का कलर डार्क हो सकता है। अगर माता-पिता में से किसी का भी कलर डार्क है तो बच्चे का कलर डार्क हो सकता है, क्योंकि बच्चे का कलर जो होता है बहुत ज़्यादा जीन्स पे डिपेंड करता है, जेनेटिक हो सकता है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके बच्चे जब जन्म लेते हैं तो बहुत ज़्यादा कलर उनका फेयर होता है, लेकिन धीरे धीरे दो तीन चार महीनों के अंदर वो काला हो जाता है या फिर डार्क कलर का हो जाता है। मेरे बेबी के साथ भी ऐसा ही हुआ था, लेकिन मैंने ये रेमेडी यूज़ की और मैंने अच्छा रिजल्ट देखा। आप लोग देख सकते हैं अभी मेरी बेबी की भी बहुत सारी वीडियो हैं और पहले की भी बहुत सारी वीडियो हैं, तो आप आसानी से फ़र्क देख सकते हैं कि उसके कलर में कितना फ़र्क आया है। तो कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। जब बच्चा तीन चार महीने का होता है तो आपको ध्यान रखना है कि उसके लिए ऐसे तेल का यूज़ करना है जिससे कि उसका मसाज का जो तेल होता है ऐसा तेल का यूज़ करना है जिससे कि उसका कलर फेयर हो, ना कि डल हो जाए। बहुत सारे लोग सरसों का तेल यूज़ करते हैं, बहुत सारे लोग देसी घी यूज़ करते हैं जो बच्चे की स्किन को सूट नहीं करता और बच्चे के रंग को डल कर देता है। तो कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। जब ज़्यादा सनलाइट में नहीं ले जाना है, जब भी सनलाइट में ले जाए तो उसको अच्छा सनस्क्रीन लगा के ले जाए। इस चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो बच्चे का कलर में जो आप फ़र्क खुद से देखेंगे। लेकिन हाँ, आप कुछ रेमेडी को यूज़ करके आप कर सकते हैं। चलो चलिए हम लोग रेमेडी स्टार्ट करते हैं किस तरीके से इसको बनाना है। तो यहाँ पे लेना है आपको एक कांच का बाउल जिसमें आपको थोड़ा सा बेसन ऐड करना है, थोड़ा सा आपको कोकोनट का जो मिल्क आता है आपको कहीं भी मार्केट में मिल जाएगा, तो कोकोनट का आपको थोड़ा सा मिल्क लेना है, उसमें हल्का सा हनी ऐड करना है और चुटकी भर उसमें हल्दी ऐड करनी है। हल्दी आप तभी ऐड करें जब आपके बच्चे को सूट करे। एक बार लगा के देख ले थोड़ा सा स्किन पे, अगर उसको थोड़ा भी इरिटेशन फील हो या स्किन रेड हो जाए तो आप हल्दी को ना मिलाएं। अगर आपके बच्चे को इस स्किन को हल्दी सूट कर रही है तभी आप उसमें हल्दी मिलाएं। हल्दी से अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। इसको आप बच्चे की स्किन पे थोड़ी देर के लिए लगभग पाँच से दस मिनट के लिए लगा के रखें। जब ये ड्राई हो जाए लेप, फिर उसको आप वेट जो क्लॉथ होता है यानी कि गीले कपड़े से उसको पोंछ दें। इस रेमेडी को आप दो से तीन महीने तक यूज़ करें। जब आप बेबी को नहलाने के लिए ले जा रही हो उससे पहले आप इसको लगा दें, उसके बाद बेबी को नहला दें। अच्छे से पोंछ के उसको अच्छे से सन स्क्रीन या कोई भी बॉडी लोशन, मॉइस्चराइज़र वगैरह लगा के रखें, जिससे कि बेबी की स्किन ड्राई नहीं होगी, उसके में मॉइस्चर बना रहेगा और बेबी की स्किन हेल्दी दिखेगी। यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि छोटे बच्चों की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, तो कुछ भी ऐसा यूज़ ना करें जो बेबी की स्किन के लिए सूट ना करे। बेबी की स्किन को लगभग लगभग एक साल लगता है उनके अपने कलर में आने के लिए। इस बीच कभी बेबी का रंग डल हो जाएगा, कभी फेयर हो जाएगा। बच्चे की जो स्किन का कलर होता है वो एक साल बाद ही आता है उनके जन्म के, तो उनको उतना टाइम दें, बहुत ज़्यादा चीज़ें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। I hope कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। वीडियो यूज़फुल रहा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। Thank.